न बम न बारूद, फ्लाइट में हुआ विस्फोट और महिला का हो गया ऐसा हाल। क्या आप भी अपने फ्री टाइम में हेडफोन लगाकर गाने सुनना पसंद करते हैं? तो शायद ये खबर पढ़कर आप भी ऐसा करना बंद कर देंगे। कुछ समय पहले बीजिंग से मेलबर्न की फ्लाइट में एक महिला के साथ ऐसा हादसा हुआ जिसने सोशल साइट पर हेडफोन की सेफ्टी को लेकर बहस छेड़ दी है। खबर के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया के रहने वाली ये महिला फ्लाइट में हेडफोन लगाकर गाने सुन रही थी। दो घंटे बाद अचानक फ्लाइट में पैसेंजर्स ने धमाके की आवाज सुनी। महिला ने बताया कि उसे अचानक अपना चेहरा जलता हुआ महसूस होने लगा। उसे अपने हेडफोन की गर्मी महसूस हो रही थी। उसने तुरंत ही हेडफोन को निकालकर नीचे फेंक दिया। तब महिला ने देखा कि उसके हेडफोन के अंदर से चिंगारी निकल रही थी। फ्लाइट अटेंडेंट्स ने तुरंत ही हेडफोन पर पानी डाल दिया। दरअसल ये हेडफोन बैटरी ऑपरेटेड थे। ज्यादा गर्म होने की वजह से इनमें विस्फोट हो गया था। फ्लाइट में मौजूद पैसेंजर्स को अंदर जल रही प्लास्टिक और जले हुए बालों की स्मेल आ रही थी। वहां काफी धुआं हो गया था। महिला के कान के अलावा होंठ भी जल गए थे। blast से उठी चिंगारी में महिला के हाथों में भी फोड़े हो गए थे। लोगों को अवेयर करने के लिए महिला की तस्वीर भी शेयर की गई। हालांकि उनका चेहरा और उनकी पहचान गुप्त रखी गई। तो देखते रहिए all India news, प्रिया की रिपोर्ट।